इस वीडियो में मैं आपको इस wifi extender के बारे में बताने वाला हूँ। आजकल ज़्यादा करके लोग घर पर वाईफाई यूज़ कर रहे हैं और सबसे बड़ा इशू I am sure आप में से काफ़ी लोग फेस कर रहे होंगे, वो ये है कि जो रेंज है वाईफाई का रेंज, वो दूसरे रूम में नहीं पहुंच रहा होगा और इसके कारण आप ज़्यादा करके अपना जो समय है शायद जो router है उसके पास बिताते होंगे। लेकिन अगर आप जो वाईफाई रेंज है आपके router का उसे इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, खास करके अगर आप Dual Band Wi-Fi router का उपयोग कर रहे हैं तो, क्योंकि ये जो extender है ये दोनों बैंड्स सपोर्ट करता है, 2.4 GHz और 5 GHz। तो ये लेटेस्ट TP link का extender है। वैसे ये जो पुराने वाला extender है इसका भी मैंने काफ़ी समय पहले वीडियो बनाया था, तो इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों extender के बारे में बताने वाला हूँ, देखते रहिए। तो ये है TP link का mesh wifi extender AC2600। ये एक Dual Band extender है, मतलब कि 2.4 GHz और 5 GHz दोनों बैंड्स सपोर्ट करता है। तो इस प्रकार की पैकिंग है और ये जो डिवाइस है बेसिकली क्या करता है यहाँ से मैं आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए आपके घर में router है। वैसे आज की तारीख में ज़्यादा करके लोग इंटरनेट का उपयोग कर रहे हैं और ज़्यादा करके लोगों ने अपने घर पर वाईफाई इंस्टॉल किया हुआ है। तो जो router है हो सकता है कि उसका जो रेंज है वो सब जगह घर पे हर एक कोने पे ना पहुँचे। तो अगर ऐसा सिचुएशन आप फेस कर रहे हैं तो आप इस प्रकार के डिवाइस का उपयोग कर सकते हैं और इसे सेटअप करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस वीडियो में भी बता दूंगा। पीसी, गेमिंग कंसोल और स्मार्ट टीवीज आज की तारीख में ज़्यादा नेटवर्क का उपयोग करते हैं, तो ये डिवाइस खास करके काफ़ी काम में आ सकता है। वैसे दोस्तों मैंने काफ़ी साल पहले ये जो TP link का wifi extender है जो कि पुराने टाइप का है और अभी तक चल रहा है, इसका मैं अभी भी उपयोग कर रहा हूँ। लेकिन मैंने ये एक और wifi extender ऑर्डर किया है और फिलहाल तो ये जो extender है एक ही सर्विस प्रोवाइडर के साथ में मैंने कनेक्ट किया हुआ है। तो ये जो extender है इसे मैं दूसरे सर्विस प्रोवाइडर के साथ में कनेक्ट करने वाला हूँ। तो मेरे पास रिलायंस और स्पेक्ट्रानेट इंटरनेट कनेक्शन है और दोनों ही काफ़ी बढ़िया चल रहे हैं। और ये जो पुराना डिवाइस है ये भी फ़िलहाल तो काफ़ी बढ़िया चल रहा है, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप इस प्रकार के डिवाइस खरीदना चाहते हैं तो आप इसके लिए भी जा सकते हैं या फिर ये लेटेस्ट वर्जन के लिए भी जा सकते हैं। तो ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है। तो ये देखिए जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है बुकलेट्स और ये है वो wifi extender. ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। अगर मैं इसे पुराने वाले extender के साथ में कंपैरिजन करूं तो ये देखिए ये थोड़ा सा बल्कि टाइप का है, थोड़ा सा हैवी भी है, ये हल्का है और इसमें चार एंटीनास है, इसमें तीन एंटीनास दिया हुआ है। और अगर आप आगे की तरफ देखें तो वही सेम डिज़ाइन पैटर्न है। यहाँ पर देखिए 2.45 GHz और पावर लिखा हुआ है। ये लाइट अप होते हैं और जब नेटवर्क कनेक्शन अच्छा होता है तो ग्रीन लाइट होता है और जब नेटवर्क कनेक्शन डाउन होता है या फिर सही नहीं होता है, मतलब कि जो आपका router है वो सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर रहा है, हो सकता है कि जो 2.4 GHz है वो काम नहीं कर रहा है या फिर जो 5 GHz है वो काम नहीं कर रहा है, तो अकॉर्डिंगली ये जो लाइट्स हैं वो लाइट अप हो जाएंगे, रेड हो जाएंगे, मतलब कि कुछ इशू है। वैसे अगर आप चाहें तो ये जो लाइट है इसे ऑफ भी कर सकते हैं एप्लीकेशन का उपयोग करके। फिलहाल ये जो extender है ये देखिए इसका जो एंटीना है ये इस प्रकार से खुल जाता है और ये बहुत ही बढ़िया रेंज प्रोवाइड करता है, मतलब कि आपका जो router है उसका जो रेंज है उसे एक्सटेंड करता है। और ये देखिए यहाँ पर बटन्स दिया हुआ है, ये जो पुराने वाला है इसमें यहाँ पर बटन्स दिया हुआ है, तो वही सेम टाइप के बटन्स है और जो यूजेबिलिटी है दोनों का सेम है, कोई अंतर नहीं है। तो इसे आपको प्लग इन करना है, बहुत ही आसान है। और जो सेटअप प्रोसेस है वो मैं आपको बता दूंगा। देख सकते हैं कि यहाँ पर वेंट्स दिया हुआ है ताकि ये कूल रहे, ठंडा रहे। और यहाँ पर इंटरनेट पोर्ट दिया हुआ है, इन केस अगर आपके पास वाईफाई router नहीं है तो यहाँ पर आप आपका जो इंटरनेट है उसे कनेक्ट कर सकते हैं और इसके ज़रिए जो नेटवर्क है उसे शेयर कर पाएंगे दूसरे डिवाइसेस के साथ में, वो भी वायरलेसली। तो चलिए मैं इसे कनेक्ट करता हूँ और इसका जो परफॉर्मेंस है वो भी चेक करते हैं। तो जो वाईफाई extender है उसे मैंने कनेक्ट किया हुआ है और ये तीथर करके जो एप्लीकेशन है TP link का, उसे आपको आपके स्मार्टफोन पर डाउनलोड करना है और यहाँ से आप इस extender का सेटअप कर पाएंगे। तो यहाँ पर range extender करके ऑप्शन है, अब ये सर्च कर रहा है। आपको TP link extender करके वाईफाई में दिख जाएगा, उसे आपको टैप करना है और ये कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आप ये जो एप्लीकेशन है इसका उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए अब ये लॉगिन हो चुका है और यहाँ पर ये लोकल पासवर्ड मांग रहा है इस extender के लिए। तो मैं ये जो पासवर्ड है ये ऐड कर लेता हूँ। अब मुझे मेरा जो router है उसके साथ में कनेक्ट करना है और उसके लिए मैं ये जो आर जी वी राना करके जो ऑप्शन है, ये मेरा सेकेंड router है रिलायंस का, तो इसे मैं टैप करता हूँ और इसे मैं सेटअप करता हूँ। अब फिलहाल ये 2.4 GHz बैंड जो है उसके लिए सेटअप कर रहा है। तो मैं यहाँ पर जो पासवर्ड है मेरा जो router है उसका, उसे मुझे यहाँ पर एंटर करना है। ये जो प्रोसेस है उसी प्रकार से है जैसा कि आपके पास कोई स्मार्टफोन आता है और आप अपने जो वाईफाई router है उसके साथ में कनेक्ट करते हैं, तो उसी प्रकार का सेटअप यहाँ पर आपको करना है। तो बेसिकली ये जो extender है आपके router के साथ में कनेक्ट होने वाला है और ये जो सेटअप है आप फ़ोन के जरिए कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर मेरा जो पासवर्ड है वो एंटर करता हूँ। अब मुझे जो फाइव गीगाहर्ट्ज़ नेटवर्क है उसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि आर जे वी राणा दिख रहा है, ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ है। तो यहाँ पर भी मैं वही सेम पासवर्ड एंटर करता हूँ। इसके बाद में ये सेटिंग को अप्लाई करने वाला है। वैसे अगर आप चाहें तो जो नया नेटवर्क नेम है उसे अंडरस्कोर एक्सटेंशन, जैसे कि यहाँ पर आर जी वी राणा था तो R G V Rana underscore extension नाम दे सकते हैं या फिर वही सेम नाम यूज़ कर सकते हैं आर जी वी राणा। चलिए स्पीड चेक करते हैं। मेरा जो router है उसे मैं डायरेक्टली कनेक्ट करता हूँ। आर जी वी राणा मेरा जो router है उसके साथ में मैंने कनेक्ट किया हुआ है और speed test करते हैं। ये जियो का नेटवर्क है और ये लीजिए अब ये speed test कर रहा है। फिर से मैं आपको बता दूं, मैं जो router है उसके साथ में डायरेक्टली कनेक्टेड है। ये जो extender है मैंने इसके साथ में फ़िलहाल तो कनेक्ट नहीं किया हुआ है। और यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा कि जो अपलोड स्पीड है और जो डाउनलोड स्पीड है वो क्या है। तो ये देखिए 286 MB पर सेकेंड डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड है 78.9 MB पर सेकेंड। अब ये याद रखिए। अब मैं जो नेटवर्क है उसे स्विच करता हूँ। ये मेरा जो ओरिजिनल नेटवर्क है आरजीवी, अब ये आरजीवी एक्सटेंशन जो है ये इसके ज़रिए मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। तो इससे हमें आइडिया मिल जाएगा कि अगर आप इस प्रकार के extender का उपयोग करते हैं तो उसमें जो स्पीड है क्या वो ड्रॉप होता है या नहीं और कितना होता है। तो ये लीजिए फिर से हम चेक करते हैं। मैं फिर से क्रॉस चेक कर लेता हूँ कि मैं ये देखिए, एक्सटेंशन के साथ मैं कनेक्टेड हूँ, ये extender जो है इसके साथ मैं कनेक्टेड हूँ और चेक करते हैं कि अब डिफरेंस क्या है। 280 के आसपास आया था डाउनलोड स्पीड और 79 के आसपास अपलोड स्पीड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर आप इस प्रकार के extender का उपयोग करेंगे तो रेंज जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके पास इस प्रकार का डिवाइस नहीं होगा और अगर आपको रेंज नहीं मिल रहा है तो आपको आपका जो router है उसके पास रहना पड़ेगा। तो देख सकते हैं कि थोड़ा सा डाउन हुआ है, खास करके जो डाउनलोड स्पीड है वो थोड़ा सा कम हो चुका है, लेकिन जो अपलोड स्पीड है वो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट डाउन हो गया है। तो इस प्रकार का जो extender है इसका उपयोग करके थोड़ा सा आपको डिफरेंस मिलने वाला है, लेकिन क्योंकि ये रेंज को एक्सटेंड करता है तो मुझे लगता है कि उससे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। वैसे इसका जो परफॉर्मेंस है काफ़ी बढ़िया है, आपको बढ़िया रेंज मिलने वाला है और जो स्पीड है बहुत ही मामूली सा ड्रॉप होता है। इसका प्राइसिंग है six thousand nine hundred and ninety nine rupees. ये नया वेरिएंट है और ये जो पुराना वेरिएंट है इसका प्राइसिंग भी जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।